नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की, जहां पर इस साल के अंत में चुनाव होंगे। चुनाव में जीतेगा कौन ये वक्त बताएगा, लेकिन उससे पहले जिस तरह के सियासी दांवपेच चल रहे हैं वो कहीं ना कहीं इशारा करते हैं कि आने वाले वक्त में सरकार किसकी हो सकती है। कमलनाथ का मुख्यमंत्री फिलहाल बनना तय तो नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी उम्मीदवारी दिन पर दिन मजबूत होती जा रही है और ये कैसे होता जा रहा है वो भी हम आपको बता देते हैं। करड़ी सेना जो है वो फिलहाल मध्य प्रदेश में अपनी 21 सूत्रीय मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन कर रही है। भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है उसका विरोध करती हुई नजर आ रही है। वहीं अगर बात करी जाए shivraj singh chauhan की, तो उनके एक मंत्री ने कहा है कि बेवजह की मांगों को जो है वो ना ही सुना जाएगा, ना ही उनकी मांगों को माना जाएगा। करड़ी सेना ने 21 सूत्रीय मांगों में क्या कहा है वो तो आप जानते ही, लेकिन एक बार फिर से हम उनकी कुछ मांगों को रिपीट कर दे रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि एस सी एस टी एक्ट में जो तुरंत गिरफ्तारी होती है उसको रोका जाए, और उसके साथ साथ उनका यह भी कहना है कि आर्थिक रूप से जो है वो जो समृद्ध लोग हैं, मतलब आर्थिक रूप से जो है वो आरक्षण को दिया जाए। तो इस तरह की उनकी 21 सूत्रीय मांगे हैं। जहां तक करड़ी सेना की बात है तो 2018 में राजस्थान के अंदर विरोध किया गया था भारतीय जनता पार्टी का और कहा गया था कि सरकार जो है वो नहीं बननी चाहिए। जो भी करणी सेना के कार्यकर्ता हैं, जो फॉलोअर्स हैं, वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ना बनने दें, ना ही उन्हें वोट दें। और देखने को भी यही मिला, congress को इसका जबरदस्त फायदा मिला। जब भाजपा की हार हुई तो इसका जश्न भी करड़ी सेना ने जमकर मनाया था। अब मध्य प्रदेश में भी कुछ इसी तरह की चीजें नजर आ रही हैं। करड़ी सेना फिलहाल जो है वो काफी अहम किरदार निभा सकती है congress की जहां तक बात है। कमलनाथ की के मुख्यमंत्री बनने की राह में कहीं ना कहीं करड़ी सेना आती है और फिलहाल करड़ी सेना कमलनाथ का काम ये आसान करती हुई नजर आ रही है। shivraj singh chauhan से पहले आदिवासी समुदाय नाराज है। जब लकड़ी लेने जाता है वो तो तमाम तरह के उससे पहचान पत्र मांगे जाते हैं और जो फिलहाल टसल नजर आ रही है दोनों के बीच वो काफी हद तक पिछले दिनों बढ़ गई थी। और उसके साथ साथ आपको बता दें कि shivraj singh chauhan के ऊपर जो कंपनियां हैं, जो बिजली कंपनियां हैं, उनका दबाव बढ़ता जा रहा है। उनका कहना है कि हमारा घाटा इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि अब हम सहन नहीं कर सकते और कहीं ना कहीं shivraj singh chauhan बिजली दरों को चुनाव से पहले बढ़ाने पर मजबूर होते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस तरह की तमाम चीजें हैं जो shivraj singh chauhan के विरुद्ध में जा रही हैं। scindia की अगर बात करी जाए तो उन्होंने हालांकि चुनाव से पहले, यानी कि दोबारा चुनाव होने से पहले congress की सरकार गिराई थी और मध्य प्रदेश में बनाई थी भाजपा की सरकार, लेकिन फिलहाल कहीं ना कहीं scindia भी असहाय नजर आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरह की चीजें भाजपा कर रही है या फिर फैसले ले रही है शिवराज वाली सरकार, उससे कमलनाथ को सीधा फायदा होगा। क्या कमलनाथ मुख्यमंत्री बन पाएंगे, एक बड़ा सवाल है। इसी के साथ आपको छोड़े जा रहे हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल देखते रहिए NEXT9NEWS। इस खास रिपोर्ट में इतना ही।